नमस्कार दोस्तूं मैं हूँ आपका दोस्त परतीब कुवार बागड़े आपका इस कारिकम में स्वागत है जिस कारिकम का नाम है आपकी फर्माइश यहां दोस्तों बहुत सारे लोगों के फर्माइश आती हैं आज मैं आपनों की फर्माइश पुरी करने जा रहा हूँ साथ दिन साथ जड़ी बूटी बहुत यासाने से आपके घर में आसपास रहती है कोई ऐसा नहीं है कि जो है आपको नहीं मिलेगी आराम चापको बाजार में अपलब्द हो जाएगी दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को पहले बार देख रहे हैं तो आप से लाइक करें वीडि करता हूं कि आप देरे चैनल को ध्याद से सुन रहे हैं देख रहे हैं दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें फेस्बूक वाट्सप इस्टागाम च्वीटर किसी से भी कर सकते हैं और अपने चाहने वालों को नाप पहुचा सकते है तो दोस्तों साथ दिन साथ जड़ी बोटी जहां दोस्तों तीन सो पैसेट दिन लगातार खाईये कुछ नहीं होगा कहने मतलब यह कि हमेशा खाईये कुछ नहीं होगा यह आपको कहा मिल जागा वह भी बता देता हूं मैं आरेवेंदी की किसी भी दुकान में मिल जाएग और बहुत सारी कमपनिया कैपसूल भी बनाती है, तो आप टबरेट मी ले सकते हैं तो दोस्तों, सोमार को क्या लेना बता देता उначала हल्दी, जहेंँ दोस्तों हल्दी के बारे में आप सभी जानते हैं नहीं जानते हैं तो कोई बाती मैं आपको बता देता बहुत सारी बिमारियां बिल्कुल ठीक कर देता है हल्दी, अक्सर हमारे बुजर्ब लोग हैं, हमें अक्सर बताते हैं कि वह अल्दी ले लो, हल्दी जो है, चोट लग जाई है, यहां लगा लो, तो चोट ठीक हो जाएगी, बहुत सारी इसी तमस्या हैं, मैं आप पों बता प्रभावी और शदी तत्वा है जिससे ये अस्थमा साइनोसाइटिस्ट और खासी से बचाव करता है ये मेटा बालेज्म को ठीक करने में जो हैं मदद करता है शेरीर में अगर आपका फैड जमा हो गया है बज़त बढ़ गया है चर्वी जादा हो गई है तो इसका सिवन कर बहुत फायदा होगा अगर आपको चर्वी नहीं है तद्वी आपको लेना है मगर जैसे कि हर इंसान जो है अन्हें करें कुछ लोगों को बिमारियां रहती है और वो परसान रहते हैं तो वह अल्दी का सेवन करें सोमार को अल्दी ले मंगलवार को पुनरवा ले जनव नाम सही जिसे कि आपको पता लग रहा होगा अपने नाम के अंद्रूम या उश्यदी शरीर को फिर सनया कर देती है ये किडिनी और लीवर के रोगों से बचाने में सबसे बेजोड दवा है पुनरवा पत्री को निकालने में बहुत ही मददगार है जिने एनेमिया क समस्या है उनके लिए ये दवा रामबाण है दाल चीनी इसके निमिस सेवन से जोडों के दर्द में जहरात मिलती है चाहे जोडों का दर्द कितना ही पुराना हो कमर दर्द हो घुटने का दर्द हो कोई भी ऐस है नी दर्द हो इन सब के लिए ये बहुते रामबाण दवा है तो आपको क्या करना है इसको लेना है तो लेने का तरीका मैं प्रोग्राम के आम तुमें बता दूँगा खून को शुद्ध करने में दालचीनी एक बहुत बड़ी भूमी का निवाता है इस इसको अगर आप लेंगे तो तुछा से सम्बंदित बहुत सारी में माझिए जै इसलिए इसको सिवन करें वजनी लोग इसका प्रयोंग जरूर करें क्योंकि इससे वजन कम हो जाएगा अश्वगंधा गुरुवार जहां दूस्तों गुरुवार को आपको अश्वगंधा लेना है यह थायराइड की समस्था से बचाती है इसमें इंटी इस्टिट तरहा जयादा तनाव रहता है तो अश्वगंधा आपके लिए बहुत ही मददकार है अश्वगंदा महलाओं में हार्मों के इस्ट्राहों को मीधड करती है जिसने महावारी के दोरान होने वारी समस्था chilli होती और आपके समस्था ठीक कर देगी गुरुवार को गिलोई ज इसे जो है आप लेते हैं तो शरीर की भीतर के लिवर और कीडिली इसके कारे को सुचार रूप करता है ये प्लेट लेटेस की संख्या को बढ़ाता है जिस इंडिंगू से बचाओ में भी बहुत कारगर होता है ये ब्लड में जो है यूरिक एसिट बढ़ जाए इसको बढ़ अगर अपनी यादा स्टेश करना है दिमाग तेश करना है तो उसके लिए ब्लडी बहुत ही राम बांड दवा है नस्टिस में सेरो टोनिक का इस्तर बढ़ाता है जिस मन की शक्ति बढ़ती है यादा स्टेज होतने में मदद करती है इसका नेमित रूप से सेवन करने से हि ठीक हो जाएगी और अगर नहीं है तो लेंगे तो आपको होगा नहीं राइवार को तुल्सी ये एक अच्छुक दवा है दोस्तों तुल्सी का पत्ता बहुत वड़िया दवा है ये एक बहतरीन एंटी आक्सिडेंट है इसलिए बढ़ापे की प्रक्रिया को रोकने में ब है जिसे ब्लॉकेज नहीं होता और हिर्दे अम्मेश्य स्वस्त रेता है तो इस बात का ध्यान रखें दोस्तों इसे किस तरह से लेने का है कैसे याद रखेंगे उसका मैं एक छोटा सा ट्रीक आपको बता देता हूं कौन सी दिन कौन सी ओसादी लेनी है तो यह आप को करना क्या एक छोटा सा पाय मैं बता बजार में जो है आप जाओंगे ना तो खंड वाले बॉक्स मिलते हैं जिस पर आप हर दिन गैसे कि सोमवार मंगलवार बुद्वार इन सब के आप स्लिप लगा दें या फिर अलग- क्रम आप बदन सकते हैं आगे बीछे कर सकते हैं यह आप सोमवार को हल्दी नहीं लेना चाहते तो कुनर्वा ले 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 ने तो ब्राम्मी ले तूल्सी ले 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 लेकिन एक सप्ता में एक दिन अवश्य लेना है कैसे लिए दवा ज़र द्यान से शनीघा चूण के रुम में औशदी खाली पेट, आधा चमच, गुनगोने पानी से लेना है इस बात का ध्यान रखे और टेबलेट ये कैपसूल जो है 500 mg कि आप लेना चाहें तो सुवेर खाली पेट ले सकते हैं गुनगोने पानी से ले, रोज एक टेबलेट ले ये कैपसूल ले, बड़ी-बड़ी कंपनिया इस तरह के टेबलेट अभी बना रही है तो आप वह भी ले सकते हैं दोस्तों, जितनी भी दवाई बताई है मैंने चाहें वह तुल्ची हो तुल्ची हो तुल्ची ये सारी दवाई आपको आसानी से आपके घर में मिल जाएगी आप कुछ ऐसी बातें बताने जा रहा हूं जिससे आपको जो है जर इसका जो है 100% होगा पहली बत यहेखे हैं तुल्ची आप जो हैं खुझी अगर हो सके तो खुझी लाएं और खुझी इसकां बताईए हैं खुझ लाएं और खुझाो के flossy पीसें engaging आजका लागई है तो उसमें आप इसके मागए हैं तो माजे हैं ये साबट quickly ख्रेख केंड नया तो बाजार दिखें में जो जो है स्थाबुत ले ले इन सब कि ऊद्द अपको लाना है कि कोokष ऀए और इन को पिछि खोथ आ बागफ सर्फ आग्या पीछे कर सकते बाकि आप इसे जरूर लेजिए मारे मैं ! हो हल्दी के उपर अगर मैं कहना चाहूं तो दो से तीन गंटे का या बिलकुल आसानी से जो है वीडियो बन जाएगा लेकिन मैं नहीं चाहता कि इतना लंबा वीडियो बने तो यह देखें हल्दी जो है आप कभी भी लीजिए हल्दी शाबुत लीजिए बाजार से और उसक दालचीनी का जो डंडी होती है उसको ले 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 और उसको जो है पीसके रख ले तो यह सब चीजे आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है तो आप जरूर लें से उम्मित करता मैंने आपको जो जानकारी दी है वो जरूर अच्छी लेगी होगी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं मैं आपके सवाल का जवाब दूँगा तो दोस्तों साथ जड़ी बूती साथ दिन खाईया और हमेशा स्वस्त रही है हर उमर के लोग ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है छोटे बच्चों को जो अजिए सकते हैं जैजिए जोछ का जए हैं